Hello friend, welcome back to my YouTube channel Aartipriya cooking hub. और आज मैं फिर से आपके लिए केक का न्यू डिज़ाइन लेके आई हूँ। तो फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा केक का डिज़ाइन। तो ये जो है मेरा तीन पाउंड का केक है। इसे मैंने दो मोल्ड में बेक किया है, एक बड़े मोल्ड में और एक छोटे मोल्ड में। क्या है, कभी भी आपको टू layer cake बनाना है तो आपको जो मोल्ड होते हैं ना उसको एक एक के ऊपर एक रख के आपको देखना है कि जब हम इसमें स्पॉन्ज रेडी करेंगे तो हमारा जो टू टायर का केक है ये कैसे बनेगा, इसमें कितना स्पेस आएगा। उस हिसाब से आपको जितना भी इंची आपको टिन लगता है आपको उसमें बेक करना है। तो ये जो है ना, ये मुझे पिक भेजा गया था ऐसा डिज़ाइन बनाने के लिए, तो उसी हिसाब से आज मैंने ये डिज़ाइन बनाया है। और ये जो था पूरे पिंक कलर में ही था, डार्क पिंक नहीं, लाइट पिंक में। तो ना डार्क है ना लाइट है, ये कलर मीडियम है पिंक कलर। तो यही जो कलर है मुझे भेजा गया था। तो अब हमें क्या करना है, जब हम टू टाइप केक बनाते हैं ना तो इसे स्टैंड करने के लिए आपको स्ट्रॉ डालने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि जो हमारा केक है ना, जब हम दूसरा केक उसके ऊपर रखते हैं तो वो स्टेबल रहता है। अगर आप उसमें स्ट्रॉ नहीं डालेंगे तो जो केक है ना अंदर धंस जाते हैं। इसलिए कभी भी आप जब टू टायर केक बनाते हैं ना तो स्ट्रॉ डालना ना भूलिए। और ये हमने लगा दी है डॉल। अब हम कर देंगे डॉल का जो टॉप है उसका डिज़ाइन। तो आ, मैं जो पिक मुझे भेजा गया था ना उसी हिसाब से इसका जो डिज़ाइन है पूरा कर रही हूँ मैं। अपने तरफ से मैंने इसमें कुछ नहीं डाला है आज, जो पिक मुझे आया था मैंने वैसे ही बनाया है। बस ये मुझसे कैसा बना है वो आप बताइएगा, आपको आ, कैसा लगा, ये डिज़ाइन अच्छा बना या नहीं बना है, कहाँ गलती हुई आप ज़रूर बताइएगा। तो ये जो मैंने थोड़ा डिज़ाइन इसका बनाया था ना वो अच्छा नहीं लग रहा था जो उसमें था, बस ये जो है मैंने थोड़ा अपने तरफ से चेंज किया है। इसके लिए मैंने लिया है लीफ वाला nozzle और उससे जो है ना मैंने इसका जो ड्रेस है वो बना दिया है। तो आपको क्या करना है, ये आ, इसका जो ड्रेस है ना दो कलर में था, पिंक एंड वाइट। तो आपको दो nozzle में आपको कलर ऐड कर लेना, एक वाइट एंड एक पिंक, और फिर हमें बना देना है डॉल का ड्रेस, है ना। तो ये जो है हमने डॉल का ड्रेस बना दिया है। अब हम वाइट से भी कर देंगे, पिंक से करने के बाद हम इसे वाइट से कवर कर देंगे, तो जो इसका है ड्रेस डॉल का वो बन जाएगा। और फिर हमें जो है ना इसके जो डिज़ाइन था ना, जब केक का आया था तो पहले थोड़ा सा मुझे लग रहा था कि जो भेजा गया है वैसे बनेगा या नहीं बनेगा, पर बन गया। <laughs> आप भी देखिएगा। तो ये जो है इसका ड्रेस हमने कर दिया है तैयार। हमारी डॉल जो है उसका ड्रेस बन के हो गया तैयार। अब हमें क्या करना है, एक स्केल लेना है और जो आ, हमारा जो केक है ना, जो दोनों टायर उसमें जो डिज़ाइन है, तो आपको क्या करना है ना, ये दो दो इंच का गैप करके आपको लाइन थोड़ा सा तिरछा लेके आपको कर देना है, है ना। पहले एक साइड करना है फिर दूसरे साइड से। तो एक ना डिज़ाइन बन जाएगा और फिर उसमें हम क्या है ना वो स्प्रिंकल लगाएँगे। तो ये देखिए, पहले मैंने एक साइड से लाइन खींचा और ये अब दूसरी साइड से। तो ये हमारे जो है डिज़ाइन बन के रेडी हो जाएँगे। आप बाद में देखिएगा कि कितना अच्छा लगेगा वो डिज़ाइन। तो आ, ये जो डिज़ाइन है ना इसमें थोड़ा सा मैं पहले डर रही थी कि मुझसे बनेगा कि नहीं अच्छे से क्योंकि इसके पहले एक बार और मैंने बनाया बन गया था लेकिन अभी इस बार पता नहीं ऐसा लग रहा था क्योंकि मैंने ये डिज़ाइन जो है ये सेकंड बार ट्राई किया है। अब क्या था ना इसमें बने थे रोज़ साइड साइड में। तो मैंने बना लिया है रोज़ तो इसे हम लगाएँगे साइड में ये देखिए। अब दो दो रोज़ दोनों साइड हम लगाएँगे। तो ये जो केक है ना आ, बहुत सुंदर लग रहा था वैसे तो। आ, जो बच्ची का है ये केक क्योंकि ना तीन साल की बच्ची का है जहाँ तक ये केक का जब मुझे ऑर्डर आया तो बताया गया था कि तीन साल की बच्ची है। तो उसके हिसाब से ये डॉल केक था। तो आ, ये जो है बच्चों को जो है ना डॉल केक बहुत पसंद आते हैं। अक्सर करके देखी हूँ मैं कि जैसे छोटे बच्चे हैं तो बस डॉल का ही ये केक बनाना बहुत सारे ऑर्डर मेरे पास आए हैं ऐसे डॉल उनको काफ़ी पसंद होती है। तो ये हम बना देंगे वाइट कलर से इसका लीफ है ना? तो ये देखिए हमारा जो केक है ना इसके फ्लावर्स बन गए हैं और अब हम क्या करेंगे जो हमारा जो डिज़ाइन हमने बनाया ना उसमें हम लगाएँगे मोती मोती यानी स्प्रिंकल। फ्रेंड्स ये जो केक है ना जब मैं बना रही थी जब ये बना मुझे बहुत प्यारा लगा। कभी कभी क्या होता है ना जैसे केक जब बनते हैं ऐसा लगता है इन्हें काटे या नहीं काटे <laughs> इतने सुंदर दिखते हैं मन ही नहीं मानता है। अब ये जो हमने डिज़ाइन बनाई है ना तो उसके जो बीच में जहाँ पे लाइन टच होती है और ऊपर में आपको वहाँ वहाँ पे ना ये जो स्प्रिंकल है ये लगा देना है। तो हम ना सारे जितना ऊपर और नीचे है पूरे में इसे लगा देंगे और जो है ना फिर हम इसकी कर देंगे बॉर्डर। तो बॉर्डर आपको क्या करना है, सिंपल ही करना है। इस ये जो केक मैंने बनाया है इसमें आप कलर चेंज कर सकते हैं, अपने हिसाब से आप डिज़ाइन डाल सकते हैं। ये मैंने बनाया है है ना, डिज़ाइन आपको आप जैसा इसमें चेंजेस करना चाहें कर सकते हैं। ये तो एक आइडिया होता है डिज़ाइन का। हम जब कभी जैसे हम केक सीखते हैं तो हमको कई बार होता है ना हमें समझ नहीं आता है कि हम क्या डिज़ाइन करें। तो एक जैसे हम कुछ देख लेते हैं, जैसे हम मान लो आप मेरा ही वीडियो देख लिया, आप बिगनर हैं, आपने अभी अभी केक सीखा है, तो आपको एक आइडिया आ जाएँगे कि नहीं इस तरीके से हम बना लेते हैं। तो क्या होता है ना ये बहुत हेल्प करता है हमारे लिए कोई भी डिज़ाइन हम जब देखते हैं तो। क्योंकि मैंने भी जब केक बनाना स्टार्ट किया था मुझे पहले से बहुत शौक था केक बनाने का, लेकिन मुझे मिल नहीं रहा था ऐसे कुछ। तो मैंने जब स्टार्ट किया ना मुझे कोई उतना था नहीं गाइडेंस देने वाला। मैंने तो चलो गूगल से निकाल <laughs> निकाल के फ़ोटो अपने से बना बना के मैंने सीखा है। जब जब भी हम ना आ, कोई भी हमारा काम हो, किसी भी काम में आप दिल लगा के काम करेंगे ना तो आपका काम अच्छा ही होगा। आपको दिल लगा के मन लगा के काम करना है तो वो हमेशा ही अच्छा होता है। वैसे ही जैसे अब हम केक बनाते हैं तो इसमें हमारी बहुत मेहनत लगती है, ऐसा नहीं है दिख, दिखने में ऐसा लगता है कि नहीं ऐसे हो जाता होगा जल्दी, लेकिन बहुत मेहनत लगती है। घर के सारे काम करो, उसके बाद फ्री हो, फिर केक का काम करो, काफ़ी चीज़ें होती है जो हमें फेस करना पड़ता है, लेकिन एक इंटरेस्ट भी होना बहुत ज़रूरी है इस चीज़ में, क्योंकि जब हम बेकिंग का काम करते हैं ना तो इसमें इंटरेस्ट ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि जब तक आपको इंटरेस्ट आएगा नहीं, आप इसमें अच्छे से काम नहीं कर पाएँगे। इसलिए हमेशा जो भी अपने काम में है ना, इंटरेस्ट लिया कीजिए और बनाया कीजिए। तो ये केक जो है, हमारा जो बॉर्डर है, ये हो गया है तैयार। तो बॉर्डर जो है हमने सिंपल दी है, पर्ल वाली। आपको तो पता है, गोल वाला nozzle लेके ही करना है। फ्रेंड्स, आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है आप ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ प्लीज़ आपके लिए मैं इतना अच्छा अच्छा डिज़ाइन लेके आती हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। लाइक, कमेंट, शेयर भी कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये केक का डिज़ाइन कैसा लगा है। तो ये हमारी प्यारी सी डॉल केक जो है ये हो गया है बन के तैयार और अब आप लोग की बारी है बताने की कि ये डॉल केक कैसे बना है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ और तब तक के लिए आप अपना रखिए ख्याल और ज़रूर बताइए कैसा बना है ये हमारा केक। ये देखिए हमारी डॉल कितनी प्यारी लग रही है। तो ये हमारा जो केक का है फाइनल लुक। सो फ्रेंड्स, आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। मिलते हैं फिर।